एक वक्त था जब लड़ाइयाँ बॉर्डर पर बंदूकों के साथ लड़ी जाती थीं, लेकिन अब टेक्नोलॉजी का जमाना है और जंग का मैदान बदल चुका है। twitter, जहां पे हार जीत का फैसला किया जाता है। twitter के युद्ध की पुरानी खिलाड़ी हैं kangana ranaut की ढीठ आदत से मजबूर उंगलियां, जो हर दो तीन हफ्ते में अपनी काबिलियत साबित करने को नया दुश्मन ढूंढ निकालती हैं। और इस बार तो लड़ाई सीधा इंटरनेशनल पहुंच गई है, क्योंकि दुश्मन नंबर वन देसी नहीं विदेशी हैं। rihanna मैडम जो फार्मर प्रोटेस्ट पे ट्वीट करके लोगों का ध्यान खींच रही थी, उन पर कंगना की बुरी नजर पड़ गई है। मुद्दे की बात ये कि मुद्दा आखिर है क्या। पूरे देश में पिछले कुछ महीनों से फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा है। किसान भाई अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं और सरकार से मुलाकात और मुक्कालात दोनों की तैयारी कर चुके हैं। चलो ठीक, फिर दिक्कत क्या है? दिक्कत है घर में लगा हुआ टीवी और सुबह से शाम तक उस पर चलने वाले news चैनल। मीडिया जो किसी भी देश में रहने वाले लोगों की आंख और कान बनने का काम करता है, उसने फार्मर प्रोटेस्ट की असलियत को नजरअंदाज करने का मूड बना लिया है। गलत मत समझो, टीवी पे किसानों को दिखाया जरूर जाएगा, लेकिन स्क्रीन पे नजर आने वाला बंदा कोई news रिपोर्टर नहीं है, वो बस एक कठपुतली है जो दूसरों के इशारों पे नाच रही है। लेकिन विदेशी मीडिया ने फार्मर प्रोटेस्ट की असली तस्वीर को छाप डाला और ये पेपर पहुंच गया सीधा rihanna मैडम के घर में, जिन्होंने इंटरनेट की दुनिया में करोड़ों लोगों तक इसको शेयर कर डाला। अब ये rihanna आखिर है कौन? नाच ना जाने आंगन टेढ़ा सुना होगा। इसमें जो नाच वाला शब्द है उसके लिए जिस चीज की सबसे ज्यादा जरूरत पड़ती है म्यूजिक, उसकी आत्मा में rihanna की आवाज बसती है। अरे बंदी singer है, वो भी ऐसी वैसी नहीं, आइकन, लेजेंड, ये सारे शब्द एक साथ मिलकर भी इनके टैलेंट के साथ इंसाफ नहीं कर पाएंगे। अब इस मामले में कंगना दीदी की एंट्री क्यों और कैसे हुई, इस सवाल का जवाब ढूंढते हैं। दो रीजन हो सकते हैं। पहला, diljit पाजी की यादें जो कंगना के दिल से जाने का नाम नहीं ले रही हैं। पाजी ने जो शब्दों के बाण छोड़े थे उन्होंने दीदी के दिल में छेद कर दिए। और अब rihanna जो diljit की तरह singer हैं, उनके ट्वीट ने चोट के निशान पर नमक छिड़क दिया। कंगना ने सोचा एक नहीं तो दूसरा सही, इस बार singer के मुंह से माइक छीनकर बदला जरूर लेंगे। दूसरा रीजन, बदनाम हुआ तो क्या हुआ, नाम तो हुआ ना। बॉलीवुड इंडस्ट्री फिलहाल ठप है, थिएटर में फिल्म आ नहीं रही है, तो कंगना ने सोचा एक्टिंग इस बार सीधा लाइव इंटरनेट पे कर देते हैं। अब देखो मजाक एक तरफ, कंगना से मुझे शिकायत इसलिए है क्योंकि इनका गुस्सा सिलेक्टिव क्रिटिसिज्म नाम की बीमारी का शिकार है। वो क्या होता है, एग्जाम्पल देकर समझाती हूँ। इन महाशय को तो जानते होंगे, इनकी पर्सनल चैटें लीक हो गई थी, जिसमें से एक में ये कंगना मैडम को ऋतिक के पीछे सेक्स नाम की बीमारी का मरीज बता रहे हैं। अब कोई और होता तो कंगना उसको सीधा जेल की दीवारों के पीछे पहुंचा देती और twitter आज खून के रंग से लाल हो जाता। लेकिन नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ। यहाँ पे मैडम के तेवर नरम पड़ गए। इसको बोलते हैं सिलेक्टिव क्रिटिसिज्म। दूसरी शिकायत ये, मैडम अपने ट्वीट में जिन किसानों को टेररिस्ट बता रही हैं, अगर उनके खिलाफ सबूत है तो फिर एक काम करो, मार्केट जाओ, बुक्स खरीदो, पढ़ाई लिखाई करके एग्जाम क्लियर करो और फाइनली सोल्जर की यूनिफॉर्म कमा के ये टेररिस्ट वगैरह को भून डालो। जब तक उस लायक नहीं हो तब तक twitter पे बैठ के उंगलियां घिसना बंद करो। और किचन में जो ये गैस पे सब्जी रोटी बन रही है, ये किसानों के खेत से ही बाहर निकली है मैडम। चलो इतना भी मत करो, एक आसान सवाल का जवाब दे दो बस, इंडिया का असली दुश्मन है कौन? Option A China, Option B Pakistan, option C Diljit Dosanjh या फिर ऑप्शन डी ऋतिक रोशन। जवाब नहीं पता, लाइफलाइन चाहिए, दोस्त को फोन लगाना है, सॉरी वो इस वक्त कठपुतली बनकर टीवी पे नाच रहे हैं, फिफ्टी फिफ्टी से काम चला लो। लास्ट में बस इतना बोलूंगी, लड़ाई सरकार और किसान के बीच की है, rihanna हो या diljit, कोई किसी के भी साथ खड़ा हो सकता है। kangana मैडम, आप एक्टिंग बहुत अच्छी करती हो और मैं पर्सनली आपके प्रोफेशनल टैलेंट की सबसे बड़ी फैन हूँ, लेकिन ये twitter के कंधे पे बंदूक रखकर पर्सनल करियर को चमकाना बंद कर दो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.